कोडोन एग्जाम अपडेट में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज का ये वीडियो आधारित है BITP 2020 को लेके। अगर आप किसी इंडस्ट्री में training करना चाहते हैं, अगर आप M.Sc का रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं, अगर आप फाइनल सेमेस्टर में हैं या M.Sc कर चुके हैं और अगर इंडस्ट्री में training करना है तो आपके लिए ये एग्ज़ाम बेस्ट है। अगर आप इस एग्ज़ाम को पास करते हैं और अगर इसके थ्रू किसी भी बायोटेक कंपनी में आप अगर training के लिए जाते हैं तो सरकार आपको 10,000 per month के हिसाब से stipend भी देती है। तो अगर आप training programme के लिए जाना चाहते हैं, M.Sc फाइनल ईयर में है या M.Sc आपने 18 या 19 में पास कर ली है तो आपके लिए बेस्ट एग्ज़ाम है। आप इस एग्ज़ाम के थ्रू किसी भी बायोटेक कंपनी में जो बीटी के, जो DBT के लिस्ट में है, आप उसमें जाकर training कर सकते हैं और प्लस 10,000 per month के हिसाब से वो आपको stipend भी देंगे। तो इस वीडियो में हम लोग चर्चा करेंगे कि इसके लिए कौन-कौन से M.Sc या B.Tech, M.Tech एलिजिबल हैं, इसके लिए क्या डॉक्यूमेंट आपको चाहिए और इसका इम्पोर्टेंट टॉपिक क्या-क्या है और इस एग्ज़ाम का पैटर्न कैसा होता है। तो सबसे पहले हम लोग जानेंगे इसके डेट के बारे में। इसका एप्लीकेशन फॉर्म 3 नवंबर से शुरू हुआ है और ये एप्लीकेशन फॉर्म ओपन रहेगा 3 दिसंबर तक। 18 दिसंबर को इसका एडमिट कार्ड आ जाएगा और 3 जनवरी को इसका एग्ज़ाम है, यानी कभी आपके पास 2 महीने का समय है तैयारी करने के लिए। इसमें एलिजिबल कौन-कौन है? M.Sc, M.Tech, B.E, B.Tech, MBA और M.Sc इन वेटरनरी साइंस भी एलिजिबल हैं। अब इसका क्वालिफाइंग मिनिमम मार्क्स क्या है? अगर M.Sc आपका 50% के साथ है, मिनिमम 50% के साथ, और अगर आपने 18 में कंप्लीट किया है या 19 में कंप्लीट किया है या 20 में आपका कंप्लीट होने वाला है, यानी कि फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट इसको नहीं फिल कर सकते। आप फाइनल सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं या फाइनल ईयर के हैं तो इसके लिए आप एलिजिबल हैं। एक बात जो ध्यान देने योग्य है, अगर आप 18 में M.Sc किए हैं और 19 में कर चुके हैं तो आपको बस फाइनल सर्टिफिकेट सबमिट करना है। अगर आप अपीयरिंग में हैं या 20 में आपका फाइनल होने वाला है तो आपको एक अलग से अंडरटेकिंग देना पड़ता है। उसका मैं फॉर्मेट यहाँ पर दे रहा हूँ। इस तरह से आपको भर के अपने एचओडी से साइन करा के, जो कि कॉलेज प्रिंसिपल हैं या हेड ऑफ इंस्टीट्यूट हैं, उनसे साइन करा के ये एक सर्टिफिकेट देना पड़ेगा कि मैं यहाँ पे अपीयरिंग हूँ, तभी आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। अब हम लोग देखेंगे कि M.Sc में कौन-कौन सा सब्जेक्ट है, किस-किस M.Sc में और कौन-कौन सा B.Tech के सब्जेक्ट में या MBA के सब्जेक्ट में एलिजिबिलिटी है। तो M.Sc या M.Tech Biotech के स्ट्रीम में जनरल Biotech हो सकता है, एग्रीकल्चर Biotech हो सकता है, इंडस्ट्रियल Biotech हो सकता है, marine biotech, medical biotech, pharmaceutical biotech, environmental biotech, plant biotech, food biotechnology और एनिमल बायोटेक्नोलॉजी। इसकी किसी भी स्ट्रीम में अगर आपने M.Sc किया है या M.Tech किया है तो आप इस training के लिए एलिजिबल हैं। अगर आपने अलग सब्जेक्ट से किया है जैसे कि molecular and human genetics, molecular biology, biotechnology, biotechnology and biochemical engineering, bioprocessing technology, computational biology या बायोइन्फॉर्मेटिक्स, तब भी आप इस training के लिए, इस एग्ज़ाम के लिए एलिजिबल हैं। M.Sc, M.Tech, biotechnology और अदर स्ट्रीम के अलावे भी अगर आपने B.E. या B.Tech किया है बायोटेक्नोलॉजी या बायोइन्फॉर्मेटिक्स में, तब भी आप एलिजिबल हैं। अगर आपका MBA है बायोटेक्नोलॉजी में तब भी आप एलिजिबल हैं। अगर आपने M.Sc in veterinary science किया है एनिमल बायोटेक्नोलॉजी से, तब भी आप इसको भर सकते हैं और आप इस training के लिए एलिजिबल हैं। अब हम लोग जानते हैं कि इसका क्वेश्चन पैटर्न क्या है। जनरल साइंस से 10 क्वेश्चन आते हैं और सभी क्वेश्चन एक मार्क्स का होता है, तो टोटल 10 मार्क्स हुए। बायोटेक्नोलॉजी के क्वेश्चन में 80 क्वेश्चंस होते हैं और सभी एक मार्क्स के होते हैं, तो 80 क्वेश्चंस यहाँ से हुए। जनरल एप्टीट्यूड और एनालिटिकल क्वेश्चन आते हैं जो कि 10 क्वेश्चन होते हैं और सभी एक मार्क्स के होते हैं, तो 10 मार्क्स का ये हुआ। टोटल 100 मार्क्स का एग्ज़ाम होता है और समय इसमें 100 मिनट्स का है। एक मार्क्स पर एक मिनट, यानी कि एक क्वेश्चन पे एक मिनट का समय मिलता है आपको और हर एक क्वेश्चन एक मार्क्स का होता है। अब इसमें टॉपिक आपको क्या-क्या कवर करना पड़ेगा। जनरल साइंस का तो टॉपिक हम लोग जानते हैं, जनरल नॉलेज है साइंस के फील्ड में, जनरल एप्टीट्यूड भी है, लेकिन ये जो बायोटेक्नोलॉजी का फील्ड है जिस जो 80 मार्क्स का है उसके लिए कुछ टॉपिक डिसाइडेड हैं, जैसे कि industrial biotechnology, immunology, microbiology, genetics, biochemistry, plant biotechnology, animal biotechnology, cell and molecular biology, IPR intellectual property right, analytical techniques, bioinformatics और बायोप्रोसेसिंग इंजीनियरिंग या फर्मेंटेशन टेक्नोलॉजी से रिलेटेड क्वेश्चंस रहते हैं। तो आप इनको अगर कवर कर लेते हैं तो 80 मार्क्स का क्वेश्चन जो है आप कंप्लीटली कवर कर सकते हैं सिर्फ इन्हीं टॉपिक से। अब हम लोग जानते हैं कि आपके पास कितना समय बचा है। अभी नवंबर का महीना चल रहा है और आज 8 तारीख है, यानी कि आपके पास ये पूरा नवंबर बचा है, इसके बाद पूरा दिसंबर बचा है, यानी कि मान के चलें तो आपके पास तकरीबन 50 डेज़ हैं।
और इस 50 डेज़ में आपको कंप्लीट तैयारी करनी है। अगर आप सच में इंटरेस्टेड हैं, तैयारी कर रहे हैं और अगर आप हमारे कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं तो N C I B B भी BITP 20 का कोर्स लॉन्च की है। आप 2 मंथ कोर्स हमारा भी ज्वाइन कर सकते हैं अगर आप तैयारी कर रहे हैं और इस एग्ज़ाम के लिए एलिजिबल हैं तो। या आप खुद से भी 2 महीने का एक रूटीन बनाएं और उसमें अलग-अलग सब्जेक्ट को अलग-अलग टाइमिंग से बांटें, आप तैयारी कर सकते हैं। या हमारा टेस्ट सीरीज भी ज्वाइन कर सकते हैं। कोर्स भी चलता है यहाँ पे और टेस्ट सीरीज भी चलता है। अगर आप हमें ज्वाइन करना चाहते हैं तो हमारा व्हाट्सअप नंबर है nine four seven one four five five eight four four. आप इस पर अपना नाम और अपना कोर्स BITP को लिखकर व्हाट्सअप करें या हमें ईमेल कर सकते हैं Codon Biology at the rate of Gmail dot com पर। हम ज़रूर रिप्लाई करेंगे इसके लिए। अब जो लास्ट सेगमेंट है इसका कि डॉक्यूमेंट क्या-क्या लगता है। अगर डॉक्यूमेंट की बात करें सबसे पहले तो आपका एक पासपोर्ट साइज का फ़ोटो लगता है, इसके बाद सिग्नेचर, सेल्फ अटेस्टेड कॉपी लगता है। अगर आप पास कर चुके हैं 18 या 19 में तो फाइनल सर्टिफिकेट या मार्कशीट। अगर आप 20 में हैं तो जो हमने आपको फॉर्मेट दिया था आपको वो अपीयरिंग का फॉर्मेट जो है साइन करा के अपने एचओडी से या हेड इंस्टीट्यूशन से आपको यहाँ सबमिट करना पड़ेगा। अगर आप नॉर्थ ईस्ट स्टेट से बिलोंग करते हैं तो आपको एक डोमिसाइल सर्टिफिकेट भी सबमिट करना पड़ेगा। इसके बाद इसका जो पेमेंट है, फ़ी है, वो आपको 500 रुपीज़ का है, जो कि आपको फॉर्म भरते समय देना पड़ेगा, जो कि नॉन रिफंडेबल है। अगर आप इससे जुड़ी कोई भी जानकारी ऑफिशियल चाहते हैं तो BITP ने एक ऑफिशियल असिस्टेंट जारी किया है, जिसमें कि ये नंबर है आपका, हेल्प डेस्क नंबर है, इसमें फ़ोन नंबर है, ईमेल है, या आप इसके वेबसाइट पे भी जाके देख सकते हैं। और ये 10 से 5 के बीच में मंडे टू सैटरडे ओपन रहता है। आप कॉल करके कोई भी जानकारी एलिजिबिलिटी रिलेटेड हो या टेक्निकल क्वेरी हो आप पूछ सकते हैं इसमें। अब है कि कौन-कौन सा सिटी में इसका सेंटर है। यहाँ कुछ सिटी का लिस्ट हमने दिया है जहाँ पे इसका सेंटर पड़ता है। आप अपना इसमें से लिस्ट चुन सकते हैं। अगर आपके सिटी में है तो और भी बेहतर है, या तो अपने नज़दीकी सिटी में सेंटर डाल सकते हैं। Thank you so much for watching the video. आप Codon Biology से जुड़े रहें, इस तरह की और जानकारियाँ मिलती रहेंगी। Thank you so much for watching the video. Thank you.